हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो हम बात करने वाले हैं बिहार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के फर्स्ट सेमेस्टर के रिजल्ट का। अभी हाल ही में फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम हुआ है तुम लोगों का। अब इंतज़ार की बारी है कि रिजल्ट कब आएगा। तो इस वीडियो में हम तुम्हें बताने वाले हैं, क्योंकि अभी आठवां सेमेस्टर का रिजल्ट आया था और आठवां सेमेस्टर का रिजल्ट एग्ज़ाम के लगभग दस दिनों बाद ही आ गया। एग्ज़ाम के दस से बारह दिन के बाद ही रिजल्ट आ गया था। लेकिन btech 1st semester के जो रिजल्ट है इतना जल्दी नहीं आने वाला है। हालांकि btech सेकेंड सेमेस्टर का जो तुम लोग का एग्ज़ाम होगा वो दिसंबर में होगा और उसका तुम लोग को डेट भी आ गया है और साथ ही रिजल्ट का भी डेट दे दिया है कि इतने तक रिजल्ट भी आ जाएगा। तो यूनिवर्सिटी जब क्या कर रही है कि जी डेट तो एग्ज़ाम का डेट भी निकाल रही है, साथ ही साथ रिजल्ट का भी डेट दे रही है कि स्टूडेंट्स कंफर्म्ड हो जाए और उसे बाद में कोई टेंशन ना हो कि कब रिजल्ट आएगा, कब उसका और नेक्स्ट सेमेस्टर में जाएंगे, कब उसकी पढ़ाई स्टार्ट होगी। तो वो सब चीज़ें नहीं सोचनी पड़ी, इसलिए वो डेट भी डाल दे रहे हैं कि कब आएगा। लेकिन जो एक्चुअल डेट है उस पर रिजल्ट आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता, ये भी प्रॉब्लम है। ये जो आठवां सेमेस्टर का है वो आठवां सेमेस्टर में हर बार, क्योंकि आठवां सेमेस्टर लास्ट सेमेस्टर है, उसको रिजल्ट जल्दी देना है, इसी कारण उसका रिजल्ट दस से बारह दिनों में ही आ जाता है हर बार। लेकिन जो पहला दूसरा सेमेस्टर है उसका रिजल्ट हर बार लेट हो जाता है। तो यही प्रॉब्लम है फर्स्ट सेमेस्टर में। तो फर्स्ट सेमेस्टर का जो रिजल्ट है एटलीस्ट नवंबर में आने के चांसेस हैं। अगर इस बीच में आ गया तो आ गया है, अगर इस बीच में नहीं आया तो नवंबर में हंड्रेड परसेंट है कि तुम्हारा नवंबर में आ जाएगा। देखो रिजल्ट सेकेंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम से पहले ही तुम्हारा रिजल्ट आएगा। मतलब ऐसा नहीं कि सेकेंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम हो गया उसके बाद रिजल्ट आएगा, नहीं, ऐसा नहीं होता है। जब भी नेक्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम होगा तो उससे पहले ही उसको इससे पिछले वाले सेमेस्टर का रिजल्ट दे रिजल्ट दे देना होता है कोई भी यूनिवर्सिटी का। तो अगर सेकेंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम तुम्हारा दिसंबर में है तो तुमको ये मान लेना चाहिए कि हंड्रेड परसेंट तुम्हारा रिजल्ट नवंबर में आएगा ही आएगा। अगर तुम्हारा रिजल्ट अभी अक्टूबर में नहीं आता है तो ऐसे चांसेज है कि अक्टूबर में ही तुम्हारे रिजल्ट्स आ जाएँ। ज़्यादातर चांसेज हैं कि अक्टूबर में ही रिजल्ट्स आ जाए। अगर अक्टूबर में रिजल्ट्स नहीं आते हैं तो नवंबर में तुम्हारे रिजल्ट्स आएंगे। वैसे मैंने एक आ, मुझे जानकारी प्राप्त हुई कि जो अभी जो कॉपी है अभी चेक ही हो रही हैं, कॉपी चेक ही हो रही है, तो इसी कारण रिजल्ट्स में थोड़ी देरी हो सकती है, क्योंकि कॉपी धीरे धीरे चेक होती है, थोड़ा समय लिया जाता है उसमें। और जैसे पिछले सेमेस्टर में हुआ था कि तुम लोग के सीनियर के साथ हुआ था कि उसका रिजल्ट्स में बहुत लोगों को ईयर बैक लगा दिया था। ईयर बैक समझते हो? ईयर बैक मतलब सेकेंड सेमेस्टर के रिजल्ट में ईयर बैक लग जाता है। अभी फर्स्ट सेमेस्टर में कोई ईयर बैक नहीं लगेगा, लेकिन सेकेंड सेमेस्टर के रिजल्ट में ईयर बैक लग सकता है। तो तुम लोग का रिजल्ट अच्छा रहे इसलिए अच्छे से कॉपी चेक करना काफ़ी ज़रूरी है।
और अच्छे से आंसर लिखना भी तुम लोगों के लिए कितना ही अच्छा है। जैसे अगर तुम कॉपी में देखो तो ऊपर में लिखा रहता है रजिस्ट्रेशन नंबर, तो जितने भी पेजेस पे तुम आंसर्स लिखते हो उसमें सारे में रजिस्ट्रेशन नंबर तुम्हारा लिखा रहना चाहिए। तो यही गलती करते हैं। जब मैं भी फर्स्ट सेमेस्टर में था तो मैंने भी क्या किया था, फर्स्ट सेमेस्टर को एक्चुअली हम लोग का एग्जाम नहीं हुआ था, प्रमोट हो गए थे, कोरोना काल चल रहा था उसमें तो। लेकिन सेकेंड सेमेस्टर में मैंने भी क्या किया था कि उसमें रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं लिखा था, तो ये गलती की थी मैंने, जिस कारण उसमें मेरे मार्क्स बहुत कम आए और मैं हालांकि पास हो गया था। तो ये गलती नहीं करना है, तो तुम लोग को इस बात का ध्यान रखना चाहिए। तुम लोग का रिज़ल्ट वो आ जाएगा नवंबर में हंड्रेड परसेंट तुम लोग का रिज़ल्ट आ जाएगा, ठीक ना। तो अभी कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है, रिज़ल्ट के बारे में अभी नहीं सोचो, तुम लोग का रिज़ल्ट नवंबर में ही आएगा अगर इस बीच नहीं आता है।